Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए sem phali और आलू की बहुत मज़ेदार और सूखी चटपटी सब्जी की रेसिपी लेकर आई हूँ। देखिए हमारा आलू और sem phali ki Sabji कैसे बनी है। अगर हमारा रेसिपी आप सबको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। ये बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। sem phali ki Sabji बनाने के लिए ये हाफ किलो sem phali को मैंने धो के ऐसे टुकड़ों में काट लिया है। दो मीडियम साइज़ के आलू को भी काटा है। टमाटर लिया है, दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक चॉप कर लिया है। लहसुन 10 से 12 कली को छीला है, इसे कूट के हम डालेंगे, और प्याज और हरी मिर्च। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। एक कढ़ाई गैस पर मैंने चढ़ा दिया है। अभी हम इसमें तीन बड़े चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल गरम होते ही हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। जीरा चटकते ही हम हरी मिर्च ऐड कर लेंगे। आप तीखा अपने अकॉर्डिंग रखिएगा। अभी हरी मिर्च फ्राई हो गया है। अभी लहसुन को कूट कर डाल देंगे। लहसुन थोड़ा ब्राउन हो गया है। अभी हम प्याज डाल देंगे। प्याज को भी अच्छे से ब्राउन होने तक भूनेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, देखिए प्याज अच्छे से ब्राउन हो चुका है। अभी हम आलू डालकर दो से तीन मिनट तक प्याज के साथ फ्राई करेंगे। अच्छे से चलाते हुए आलू को हम फ्राई करेंगे। देखिए अच्छे से हमारा आलू फ्राई हो चुका है। कलर बहुत अच्छा आ चुका है इसी में। इसी समय हम sem phali को भी डाल देंगे और इसे भी दो से तीन मिनट तक अच्छे से फ्राई करेंगे। फिर ढक्कन लगाकर तीन से चार मिनट तक इसे पका लेंगे। तीन से चार मिनट के बाद हम टमाटर को ऐसे बीच में डाल देंगे, चारों साइड से सब्जियों को करके, और उसके ऊपर सब्जियों को डाल देंगे ताकि टमाटर अच्छे से गल जाए। फिर से हम ढक्कन लगा देंगे एक से दो मिनट के लिए। अभी देखिए फ्रेंड्स, टमाटर हमारा अच्छे से गल गया है। अभी अच्छे से सारे सब्जियों के साथ टमाटर को मिक्स कर लेंगे।
अभी स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। ये रेड चिल्ली पाउडर है, हमने ग्रीन चिल्ली भी डाला था, थोड़ा तीखा आप अपने अकॉर्डिंग डालिएगा। ये है सब्जी मसाला, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर। और सारे मसालों को अच्छे से सब्जियों के साथ मिलाएंगे फ्रेंड्स। आज का रेसिपी फ्रेंड्स मेरे हस्बैंड बना रहे हैं, किसी कारण बस मैं वीडियो नहीं बना पा रही हूँ तो वही बना रहे हैं आज। अभी ढक्कन लगाकर दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। देखिए फ्रेंड्स कैसे बना है सेम और आलू का सूखी सब्जी। सच में फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा ही टेस्टी बनती है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर पसंद आएगा रेसिपी तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। देखिए मैं आप, अभी आपको प्लेट में सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स कैसे सीम आलू का सब्जी बना है। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।